ओम शांति। नमस्ते, आप सबको फिर से स्वागत है। आज हमारा तैतीसवां दिन थर्टी थर्ड डे ऑफ वरदान। एंड आज के वरदान में परमात्मा पिता बाबा हमें याद दिलाते हैं कि कलयुग के अंत में परमात्मा पिता आ करके हम बच्चों को कैसे मुक्ति और जीवन मुक्ति का रास्ता दिलाते हैं। धारणाएं ये हैं आज सारे संसार में, सारे धर्मों में कि अगर मैंने गंगा जल पी लिया तो मुझे मुक्ति मिलेगी, कि अगर मैंने लास्ट में क्राइस्ट को याद किया या बाइबल के कुछ वर्ड्स याद किए तो मुझे मुक्ति मिल जाएगी, या मैंने कुछ अगर गीता के श्लोक याद कर लिए तो मुझे मुक्ति मिल जाएगी, या मैंने अगर अल्लाह अकबर बोला या तो मैंने कुरान के कुछ महावाक्य अगर याद किए तो मुझे मुक्ति मिल जाएगी। लेकिन परमात्मा कहते हैं कि जब तक आत्मा के मन और बुद्धि में पवित्रता नहीं है, वो भी किसने दी हुई? परमात्मा ने डायरेक्ट दी हुई, तब तक मुक्ति मतलब कि पापों से मुक्त होना वो किसी को नहीं मिलेगा। और मुक्ति का अंतिम जो स्टेज है वो वो है जिसमें कि आत्मा पवित्र बन करके सीधा परम धाम बोलो आप, या आलम अरवाह बोलो आप, या आप उसको ब्रह्मलोक कहो, या हेवनली गॉड फादर्स अबोर्ड, अबोर्ड मतलब रहने का स्थान कहो, तो वहाँ जाने के लिए केवल एक ही तरीका है, वो है कि स्वयं परमपिता परमात्मा को धरती पर आकर के हम बच्चों को पवित्र बनने का ज्ञान देना पड़ता है। तो कलयुग में क्यों आना पड़ता है परमात्मा को? क्योंकि कलयुग में ही तो सारी आत्माएँ पतित, पतित मतलब कि अपवित्र बन चुकी होती हैं। तो आज परमात्मा हमें बताते हैं कि हमें किस स्वरूप की किस स्थिति में रहना है और साथ ही साथ हमें कैसे अपने आप को भाग्यवान बनाना है परमात्मा के साथ रह करके, जैसे हमने पिछले वरदानों में देखा था उनका कंपेनियन बन करके। तो आज परमात्मा कहते हैं वरदान में सदा पश्चाताप से परे। अब पश्चाताप कब होता है? जब हमसे कोई पाप हो जाता है, जब हम कोई बुरे कर्म कर बैठते हैं। तो परमात्मा कहते हैं सदा पश्चाताप से परे प्राप्ति स्वरूप स्थिति का अनुभव करने वाले, है ना। तो प्राप्ति कब होती है? जब हमारे कर्म अच्छे होते हैं और जब हम परमात्मा के साथ में, उनके साथ में जुड़े रहते हैं। का अनुभव करने वाले सद्बुद्धिवान भवा। तो हमारी बुद्धि भ्रष्ट क्यों हुई हुई है? जैसे हमने कहा था पिछले वरदानों में कि हमारा संग अच्छा नहीं है, या हमने संस्कार ऐसे सीखे हुए हैं जो संस्कार हमें आगे बढ़ने नहीं देते अच्छे कर्मों में। तो परमात्मा कहते हैं कि सदा ही परमात्मा के साथ रहने से हम बुद्धिमान बन जाते हैं। तो क्या होता है, हमारे पाप कटने शुरू होते हैं। जैसे हम मेडिटेशन करते हैं तो हमारे पाप कटते हैं, तभी तो परमात्मा को पाप कटेश्वर कहते हैं, मुक्तेश्वर कहते हैं, है ना।
तो मुक्ति किससे? पापों से मुक्ति। जब तक आत्मा पापों से मुक्त नहीं होती, हल्की नहीं होती, तब तक वो शरीर छोड़ करके ऊपर नहीं जाएगी। वो भारी होने के कारण से फिर से पुनर्जन्म लेगी यहाँ पर पे। क्यों भारीपन? क्योंकि कर्म उसके भारी है, जिसमें उसने किसी को दुख दिया है तो भारी हो गए। किसी का कुछ पैसा, धन, संबंध या कोई चीज में, सेहत में उसको किसी और को दुख दिया है तो वो भारीपन का कारण बन जाता है आत्मा का पुनर्जन्म लेने का। तो आगे बढ़ते हैं, विस्तार में आते हैं। जो बच्चे बाप को अपने जीवन की नैया देकर मैंपन को मिटा देते हैं। मैंपन मतलब मैं अपने अनुसार चलूंगा। अभी तक हम कई जन्मों से, द्वापर से कलयुग तक, हम मैंपन, my way the highway, जैसे मैं सोचूं वही राइट तरीका है, है ना, वैसे करते आए हुए हैं। और अहंकार के कारण हमने बहुत चोटें खाई हैं, है ना, और हमने दुश्मन भी बहुत बनाए हैं। परमात्मा कहते हैं देकर मैंपन को मिटा देते हैं, है ना, जो बच्चे हैं श्रीमत में मन मत मिक्स नहीं करते। मन मत मतलब मेरे मन की मत। श्रीमत परमात्मा कहते हैं मीठा बोलो, आस्ते बोलो, है ना, और सबके साथ में अच्छे कर्म करो। और कैसे करो वो भी सब कुछ बताते हैं ब्रह्मा कुमारी इसमें, है ना, कौन से कर्म अच्छे हैं, कौन से कर्म बुरे हैं, अकर्म विकर्म की सारी लीला बताते हैं परमात्मा, और ज्ञान की लीला बताते हैं। तो उसके अनुसार चले तो वो हुआ श्रीमत। श्री कौन है? श्रेष्ठ सबसे परमात्मा, है ना। और मनमत क्या हुई? अपने मन की मत। परमात्मा कहते हैं मनमत मिक्स नहीं करते, वे सदा पश्चाताप से परे प्राप्ति स्वरूप स्थिति का अनुभव करते हैं। प्राप्ति क्या होती है? हल्कापन, खुशी होती है। उन्हें ही सद्बुद्धिवान कहा जाता है, जो परमात्मा के साथ में सद्बुद्धि, सत्य बुद्धि, जिसकी बुद्धि बिल्कुल ठीक चल रही है, सटीक है बिल्कुल, उन्हें ही सद्बुद्धिवान कहा जाता है। ऐसे सद्बुद्धि वाले तूफानों को तोहफा समझ, है ना। तूफान आते हैं, हमने पिछले जन्मों में अच्छे कर्म नहीं किए हैं तो कोई व्यक्ति आकर हमें गाली करता है, कोई बुरा भला कहता है, या कोई हमसे कुछ लूट के ले जाता है, तब भी ऐसे सद्बुद्धि वाले तूफानों को तोहफा समझ कि इसमें मेरे लिए सीखने के लिए क्या है, है ना। वो उल्टा और उनको गलत कर्म करके गाली करी तो आपने गाली करी, बुरा बोला तो आपने बुरा बोला, वो नहीं करते वो। तो स्वभाव संस्कार की टक्कर को आगे बढ़ने का आधार समझ। जो स्वभाव संस्कार की टक्कर हुई, क्यों हुई मेरी टक्कर, मेरे अंदर क्या कमजोरी है, मेरे अंदर क्या अहंकार है, चलो इसको मिटाते हैं। तो वो ये समझते, ये नहीं समझते मैं उस इंसान को मिटा दूं या उस इंसान की बुराई को मिटा दूं, मैं उसको दिखा दूंगा, उसको ठीक कर दूंगा, मैं उसको समझाऊंगा क्या है। नहीं, वो अपने स्वभाव संस्कारों को परिवर्तन करते हैं और उसको क्या आगे बढ़ने का आधार समझते हैं। सदा बाप को साथी बनाते हुए, और इसमें क्या है, परमात्मा को साथी की, परमात्मा ने क्या कहा है, इस सिचुएशन में क्या करना है, उस सिचुएशन में क्या करना है, जो कि हम सीखते हैं ब्रह्मा कुमारी इसमें हर सिचुएशन के लिए कैसे रिएक्ट करें, एक्ट करें। पर रिएक्ट और एक्ट करने से पहले सच्ची सोच होनी चाहिए और सटीक सोच होनी चाहिए ना, जिसको कहते हैं बुद्धिवानी।
साक्षी हो हर पार्ट देखते, सबका साक्षी होके, मतलब डिटैच होके हर पार्ट देखते हैं। किसी ने कुछ बोला तो डिटैच हो जाते हैं, फीलिंग्स में नहीं आते हैं, सोल कॉन्शियस रहते हैं। उनको पता है सबका अपना अपना पार्ट है, सबके अंदर अपने अपने संस्कार हैं, जिससे कि आत्माएं वशीभूत हुई हुई हैं। तो वो किसी से बुरा या किसी का बुरा या किसी का बुरा चाहते ना चाहते हुए किसी से बुरा भी नहीं मानते, कोई किसी ने कुछ कह दिया। साक्षी हो हर पार्ट देखते सदा हर्षित होकर चलते हैं। तो उनको ये ज्ञान के कारण ही वो हर्षित रह पाते हैं, उनको किसी चीज़ का दुख नहीं होता, किसी फीलिंग में नहीं आते, साक्षी रहते हैं, समझते हैं कि ये जो हुआ है ये कुछ मुझे सिखाने के लिए आया है। तो इस बुद्धिवान भव का वरदान आप आज इसको रिवाइज करके फिर से समझें एंड आपका दिन शुभ हो। इसी के साथ ओम शांति।